Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Mahanagar gas limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फिनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से एटीन रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है और एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे, नंबर करोड़ में दिए गए हैं। इनकम की बात करें, इस बार का जो जनरेट हुआ है गाइस इनकम अराउंड 1815.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1771.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1805.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 1469.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1346 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1448 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंस बहुत ज़्यादा है quarter on quarter year on year में, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। और गाइस ये कंपनी के एक्सपेंसेस जो है बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रही है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 345.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 425.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 357 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन है क्योंकि अदर एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया है 207.6 करोड़ का। नेट प्रॉफिट 252 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 317 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 268.8 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 25.54 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में डाउन देखने को मिल रही है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट अगर देखा जाए, इनकम तो इंक्रीज कर रहा है बट एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में डाउन है। फिनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 7089 करोड़ का और 23 में 7032.8 करोड़ का। इनकम में इंक्रीज किया है लेकिन एक्सपेंसेस हुआ है 5367.6 करोड़ का और 23 में fifty nine hundred seventy three, sorry, fifty nine hundred seventy seven point three crore का। एक्सपेंस में भी बहुत ज़्यादा डाउन, देखिए इनकम इंक्रीज और एक्सपेंसेस डाउन है, जिसके कारण कंपनी का प्रॉफिट इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 1721.6 करोड़ का और 23 में 1055.5 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 1276.3 करोड़ का और 23 में 790 करोड़ का जो कि इंक्रीज किया है। और ईपीएस कंपनी का है इस बार का 129.21 रुपीज़ का, 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड में कंपनी का इनकम इंक्रीज है बट प्रॉफिट में डाउन है, और वहीं फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम में इंक्रीज है और प्रॉफिट सॉरी इनकम में आ, देखा जाए तो उतना ज़्यादा इनकम नहीं था लेकिन प्रॉफिट में जो है आ, बहुत अच्छी ग्रोथ है, क्योंकि गाइस इनकम माइनर से इंक्रीज हुआ लेकिन प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ है और इसलिए गाइस कंपनी एवरेज रिजल्ट पेश किया कंसोलिडेटेड बेसिस पर। अगर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम में 1763.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1771.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1805.4 करोड़ का इनकम है।
Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस हुआ है 1406.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1346 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 1448 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज किया क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, लेकिन ईयर ऑन ईयर की भी एक्सपेंस में डिक्रीज किया इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 357 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 425.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 357.3 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत बड़ी फॉल है, ईयर ऑन ईयर में 29 लैक्स का फॉल हुआ है, लेकिन नेट प्रॉफिट में बहुत ज़्यादा फॉल हुआ है 92 करोड़ का टैक्स पे करने के कारण, और नेट प्रॉफिट है 264.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 317 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 268.8 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि profit quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। EPS twenty six point eight three rupees का quarter on quarter year on year में फॉल हुआ है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं किया, बहुत वीक एवरेज रिजल्ट देखने को मिला, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया income profit, but quarter ended में कंपनी को बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिल रही है, क्योंकि गाइस यहाँ पे कंपनी का प्रॉफिट इनकम में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आया है क्वार्टर एंडेड में। और अगर हम इसके शेयर की बात करें thirteen hundred twenty nine point seven five rupees पे क्लोज किया था और 3.5% का क्रैश किया था। आज के दिन कंपनी का शेयर बहुत बुरी तरह से क्रैश किया था गाइज। और अगर हम देखें गाइज इस कंपनी का ही नहीं बल्कि इसके कॉम्पिटिटर जितने भी है गाइज मैक्सिमम सभी कंपनीज में क्रैश हुआ, जैसे अडानी टोटल गैस हो गया, फिर गेल है, फिर आईजीएल है, गुजरात गैस है, मैक्सिमम सभी कंपनीज में जो है सो डाउनफॉल देखने को मिला था। और इसलिए गाइज इस कंपनी में भी डाउनफॉल देखने को मिल रही है। वहीं अगर हम बात करें गाइज कंपनी के ओवरऑल अगर देखा जाए तो गाइज जिस तक रिजल्ट पेश किया, चांसेस है कि कल के दिन भी कंपनी के शेयर में बहुत बड़ी गिरावट आ सकती है। थ्री मंथ में नाइन परसेंट का लॉस दे चुका है, वन मंथ में एट परसेंट का लॉस मिल चुका है और सिक्स मंथ में ट्वेंटी नाइन परसेंट का प्रॉफिट है। तो गाइस अगर आप इसके शेयर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं गाइस थोड़ा वेट कर लीजिए, क्योंकि रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं किया और अगर ये गिरावट आती है गाइस तो एक सपोर्ट लेगा और सपोर्ट लेने जब तक सपोर्ट ब्रेक नहीं करता है तब तक वेट कीजिए। अराउंड टू ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास जब इसकी शेयर प्राइस आएंगे तब आप इसमें एंट्री कर सकते हैं, इसका जो सपोर्ट लेगा ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास कंपनी सपोर्ट ले सकता है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।